Avive Mining एप्लीकेशन में सेकेंड क्लेमिंग यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है और छः दिन के अंदर आपको टोकन अपना क्लेम करना होगा, नहीं तो उसके बाद हो सकता है कि आप क्लेम ना कर पाए, क्योंकि यहाँ पर टाइमर चल रहा है। सेकेंड क्लेमिंग के लिए छः दिन हम लोग के पास बचे हुए हैं। अब किस तरीके से आप टोकन को क्लेम करेंगे सारा डिटेल हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। उससे पहले एक पॉइंट के ऊपर बात कर लेते हैं कि क्या जो नए यूजर्स हैं वो अभी माइनिंग स्टार्ट कर सकते हैं, क्या उनकी केवाईसी हो पाएगी। तो देखिए एवीव की टीम ने खुद ही बताया था कि सेकेंड राउंड केवाईसी का आने वाला है, शायद जनवरी लास्ट या फरवरी स्टार्टिंग में आने वाला है, शायद फरवरी स्टार्टिंग में। तो आप लोग अभी डाउनलोड कर ले। डाउनलोड करने के बाद आपको ऊपर में यहाँ पर बैनर चलता हुआ दिख रहा है केवाईसी फेज वन और फेज टू, इस पर क्लिक करके आपको अपनी केवाईसी कंप्लीट करनी है। और अगर केवाईसी यहाँ पर फेज वन और फेज टू की अप्लाई हो जाती है तो डेफिनेटली आप यहाँ पर अभी भी माइनिंग करके टोकन को क्लेम कर सकते हैं और अच्छा खासा प्रॉफिट ले सकते हैं। लेकिन बात यहाँ पर एक चीज ये रहेगी कि यहाँ पर जो माइनिंग स्पीड है अब वो काफी ज्यादा स्लो हो चुकी है। अगर आप कुछ रेफर कर पाते हैं तो ये और ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि जिस तरीके से Bitcoin की हाल्विंग होती है इसकी भी हाल्विंग यहाँ पर हो रही है, माइनिंग धीरे धीरे कम हो रही है, यानी कि स्पीड इसकी कम हो रही है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। अब जितने भी पुराने यूजर्स हैं जिनको फर्स्ट टाइम टोकन मिल चुका है तो उनके लिए सेकंड क्लेमिंग यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। अब चलिए इसके बारे में डिटेल में हम लोग समझ लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर दो तरीके के यूजर्स हैं। एक वो यूजर्स जिन्होंने डायरेक्ट OKX UID में Avive Token को रिसीव किया है, तो उनको किसी भी तरीके की कोई भी एक्टिविटी करने की जरूरत नहीं है, उनको ऑटोमेटिक उनके OKX account में Avive Token रिसीव हो जाएगा हर महीने। अब जितने भी लोगों ने यहाँ पर वॉलेट ऑप्शन सेलेक्ट किया था, जैसे कि मेटामास्क में अगर आपको फर्स्ट टाइम में टोकन रिसीव हुआ था तो यहाँ पर आपको, यहाँ पर ये एक वेबसाइट का लिंक है, यहाँ से आपको Avive Token को क्लेम करना होगा। अब नीचे में यहाँ पर यह भी बताया गया है कि टोकन अमाउंट जो भी आप क्लेम करेंगे वो आपके केवाईसी के ऊपर, केवाईसी स्कोर के ऊपर डिपेंड होगा, रेफरल ये सारी चीज़ों के ऊपर। तो हो सकता है कि बहुत सारे लोगों का बहुत कम अमाउंट में टोकन क्लेम हो पाए या ज़्यादा अमाउंट में भी हो सकता है। अब क्योंकि मैंने मेटामास्क वॉलेट का ऑप्शन चूज किया था तो इसीलिए मैंने दूसरे प्रोसेस के थ्रू अपना टोकन इस बार वाला क्लेम कर लिया है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम इस पोस्ट का लिंक दे देंगे, ऑल रिक्वायर्ड लिंक करके वहां पर लिंक होगा, उस पर आप क्लिक करेंगे, डायरेक्ट आप Twitter के इस पोस्ट पर चले आएंगे। तो सबसे पहले यहां से हम इस लिंक को कॉपी करेंगे। अब हम आ चुके हैं अपने मेटामास्क वॉलेट में, उसी मेटामास्क वॉलेट में जिसमें मैंने फर्स्ट टाइम में Avive Token रिसीव किया था। तो अब यहाँ पर आपको ब्राउजर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और जो लिंक हम लोगों ने कॉपी किया था उसे यहाँ पर हम लोग पेस्ट करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टाइमर भी चल रहा है, छह दिन बचे हुए, छह दिन के अंदर हम लोग को अपना टोकन यहाँ पर क्लेम कर लेना है। अब यहाँ पर आपको करना क्या है कि जिस ईमेल आईडी से Avive Mining एप्लीकेशन में आपने अकाउंट बनाया था या जो ईमेल आईडी उसमें है वही ईमेल आईडी यहाँ पर आपको डालना है। सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है, आपकी ईमेल पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पर फिल करना है और साइन इन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको शेयर टू विड्रॉल का ऑप्शन दिख रहा है तो इस पर आपको क्लिक करना है। आप अपने Twitter हैंडल पर चले जाएंगे, वहां पर पोस्ट कर देना है, जो भी आपके सामने पोस्ट आया होगा वो आप पोस्ट कर सकते हैं, या वापस से शेयर टू विड्रॉल पर क्लिक करके वापस इस पेज पर आप आ सकते हैं डायरेक्ट, मतलब कि पोस्ट करें या ना करें कोई दिक्कत नहीं, एक बार इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कनेक्ट वॉलेट का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है, आपका जो वॉलेट है वो कनेक्ट हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पर जितना भी टोकन आप क्लेम कर पाएंगे इस बार में वो यहाँ पर शो हो जाएगा। और फिर उसके बाद यहाँ पर आपको विड्रॉल पर क्लिक कर देना है, फिर ट्रांजेक्शन को कंफर्म कर देना है। अब जब आप ट्रांजेक्शन को कंफर्म करेंगे तो क्योंकि एवीव आर्बिट्रम के नेटवर्क पर है तो आर्बिट्रम के नेटवर्क पर कुछ इथीरियम गैस फी के लिए आपके पास होना चाहिए, ये चीज आपको ध्यान रखनी है, तभी आपके मेटामास्क वॉलेट में ये Avive Token आ पाएगा। उसके बाद आप किसी एक्सचेंज पर ले जाकर के फर्स्ट टाइम में जैसे सेल किया था उसी तरीके से आप सेल कर सकते हैं। और बात करें प्राइस की, तो प्राइस ऑब्वियसली यहाँ पर नीचे जानी थी और जा भी रही है, और हर मंथ क्योंकि यहाँ पर सेलिंग होगा ही होगा अच्छे खासे अमाउंट में, तो लगातार प्राइस अभी के लिए तो नीचे ही जाएगी। तो क्या हमें सेल कर देना चाहिए? तो अभी के लिए तो हम सेल नहीं करने वाले हैं, क्योंकि थोड़ा हम होल्ड करेंगे, बुल रन आने वाला है और उसका इम्पैक्ट पूरे क्रिप्टो मार्केट पर दिखेगा। सारे कॉइन्स की प्राइस कहीं ना कहीं ऊपर जाएगी ही जाएगी 2025 के आसपास, तो इसीलिए हम तो अभी होल्ड करने वाले हैं, बाकी आप लोग चाहें तो सेल भी कर सकते हैं। या अब यहाँ पर एक दो और पॉइंट हम आपके साथ शेयर कर ही देते हैं अगर हम होल्डिंग की बात कर रहे हैं तो। देखिए एवीव की लिस्टिंग आपको हो सकता है कि आने वाले कुछ महीनों में या 2025 के आसपास बाइनेंस पर भी देखने को मिले, क्योंकि कुछ कुछ ट्वीट यहाँ पर आपको देखने को मिल सकते हैं, नीचे में यहाँ पर आएंगे तो बाइनेंस को यहाँ पर रीट्वीट किया करके कुछ चीज़ें यहाँ पर पोस्ट की गई हैं, तो चांसेस हैं कि एवीव आने वाले टाइम में बाइनेंस पर भी लिस्ट हो जाए। अगर ये ऐसा हो जाता है तो डेफिनेटली इसकी प्राइस आपको बढ़ती हुई दिखेगी। इसके अलावा एवीव ने काफ़ी सारे प्रोजेक्ट के साथ, अदर प्रोजेक्ट के साथ यहाँ पर पार्टनरशिप भी की है, तो इसमें कहीं ना कहीं इंप्रूवमेंट हो रहा है। अगर यूज केस कुछ इसका अलग बन जाता है या मार्केट में बहुत ज़्यादा ये पॉपुलर हो जाता है या बाइनेंस पर अगर इसकी लिस्टिंग हो जाती है तो इसकी प्राइस काफ़ी ज़्यादा पंप हो सकती है, क्योंकि इसके पास यूज़र बेस काफ़ी ज़्यादा है, 1 मिलियन प्लस यहाँ पर Twitter पर इसके फॉलोअर है, तो ये एक अपने आप में अच्छी बात है। तो इसीलिए मैंने सोचा है कि क्योंकि प्राइस लगातार डाउन जा रही है और कम प्राइस पर सेल करना वो कोई समझदारी वाली बात होगी नहीं, बुल रन यहाँ पर आने वाला है तो होल्ड करना कहीं ना कहीं मेरे हिसाब से ज़्यादा बेहतर होगा। बाकी आप लोग अपनी राय कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। एंड सेकंड क्लेमिंग यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है तो उसे भी आप जल्द से जल्द क्लेम कर लें। और चैनल को जितने भी लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है जरूर कर लें। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।